Welcome data interpretation. इस वीडियो एपिसोड में आप सबों का स्वागत है। ये D I S B I clerk के लिए प्रीलिम्स एग्जाम को ध्यान में रखकर लिया गया है और ये mock test है। फाइव क्वेश्चन का ये सेट अगर आप बनाएंगे, थ्री मिनट्स का टाइम दिया जा रहा है, हालांकि आप थ्री पॉइंट फाइव या फोर मिनट्स भी ले सकते हैं। अपनी ओर से आप पॉज कर लीजिएगा, लेकिन मैं टाइम थ्री मिनट्स का दे रहा हूं। S B I P O का जो प्री एग्जाम होगा उसके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कैलकुलेशंस को, एवरेज को, सम को आप सही समय पर कर पाते हैं या नहीं, इसकी प्रैक्टिस होगी। आइए पहले आप test दीजिए, थ्री मिनट्स फाइव क्वेश्चंस, फिर मैं एक्सप्लेन करूंगा इन्हें। स्टार्ट। My dear students, मैं अमर कुमार सिंह amar sir अन अकेडमी पर भी हूं, जो एक फ्री लर्निंग ऐप है। मैंने यहां पर ढेरों लेसन्स और कोर्सेस बनाए हैं जो बैंक, एस एस सी और RAILWAY EXAMS के लिए बहुत ही लाभदायक हैं। इनका लाभ उठाने के लिए आप डाउनलोड करें अनअकैडमी लर्निंग ऐप।
Once again welcome. मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने एंजॉय किया होगा। कैलकुलेशंस को डेटा भी बहुत अच्छे हैं, ढंग से करना जरूरी है। एक संपूर्णता में देखने की जरूरत होती है। मैक्रो तो डेटा देखते हैं कहां से किन को ऐड करें। फाइव क्वेश्चंस हैं। सबसे पहले मैं फिफ्थ नंबर सॉल्व करूंगा ताकि स्पेस बन जाए और यहां पर बाकी क्वेश्चन को थोड़ा डिटेल में दिखाया जा सके। है क्या? Number of students studying in different streams in various institutes. Total institutes six दिए हुए हैं। इनमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं इन स्ट्रीम्स के, आर्ट के, कॉमर्स के, साइंस के, इंजीनियरिंग के और मैनेजमेंट के। समझने में कोई दिक्कत नहीं है, ये एक सिंपल टेबुलर DI है। हाँ, डेटा को ऑपरेट करना ये सीखने का है। सबसे पहले मैं फिफ्थ नंबर क्वेश्चन बनाता हूं। In institute P, P, if fifty percent of the students studying arts and science, sixty percent of the students studying commerce and engineering, and fifty percent of the students studying management pass the exam, then what is the total number of students in the institute P who pass the exam? Simple percentage है, हम लोग ज्यादातर इसका मेंटल कैलकुलेशन करते हैं, लेकिन लिखेंगे जरूर। कैलकुलेशन करने के बाद लिखना जरूरी है। फिफ्टी परसेंट पास हुए किसके? आर्ट और साइंस के। तो आर्ट और साइंस को ऐड कर दीजिए, थ्री ट्वेंटी हुआ, उसका फिफ्टी परसेंट वन सिक्सटी हुआ।
इसके बाद sixty percent of the student studying commerce and engineering, commerce and engineering add कर दीजिए तो ये थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव हुआ। वन फोर्टी मतलब ट्वेंटी लेके इसको दे दीजिए, two hundred and three twenty five. Three hundred twenty five का हम लोग बोलते हैं सिक्सटी परसेंट, नहीं अच्छा लग रहा है, three hundred twenty five percent of sixty बोलते हैं। Three hundred percent one eighty, twenty five percent means one fourth, sixty का वन फोर्थ फिफ्टीन, यानी one eighty plus fifteen one ninety five. और third, fifty percent of the students studying management pass the exam. Management के फिफ्टी परसेंट मतलब एटी फाइव। अगर ये पास करते हैं तो टोटल पास कितने किए, फाइव लेकर के इसे दे दीजिए, टू हंड्रेड हो जाएगा, और एटी और वन सिक्सटी टू फोर्टी यानी फोर हंड्रेड फोर्टी। आंसर हुआ four hundred forty is the answer. बोलिए ये समझ में आया? ठीक है, आगे बढ़े। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से करते हैं, अब कोई दिक्कत नहीं है, या लास्ट से ही करते हैं, ये जगह भी बन जाएगा। चलिए फोर्थ नंबर करते हैं, फोर्थ नंबर करते हैं। Fourth number question, what is the percentage of students studying arts in institute R with respect to the total number of students studying arts in all the institutes? Approximately निकालना है, परसेंटेज निकालना है आर्ट का जो कि आर में पढ़ते हैं। आर में आर्ट के टू एटी है, हमें बताना है कि ये टू एटी जो है वो कितना परसेंट है, किसका, सारे ही स्टूडेंट्स का। तो यहां पर सारे ही स्टूडेंट्स का, मैं लिखने के पक्ष में नहीं हूं, लिखना है ढंग से, लेकिन मैं चाहता हूं कि आपको दिखाऊं how to add. पचासी है, पचासी है और नब्बे है, यही है ना। इस टोटल का ये दो सौ अस्सी कितना परसेंट है। टोटल कैसे करते हैं सुनिए, इसको बीस दिया, इसको पंद्रह दिया, इसको पाँच दिया, इसको पंद्रह दें तो सौ हो जाए, इसको पाँच दें तो दो सौ हो जाए, बीस इसे बीस दें तो ये भी तीन सौ हो जाए, चालीस इसको भी दस दें तो पचास हो जाए। यानी इसको काट करके फिगर कैसा बन गया थोड़ा देखिए, कितना सुंदर फिगर बन गया।
यही हुआ ना, four four eight one nine, nine hundred means hundred percent. हम ये करने को तैयार नहीं है, ये करने को तैयार नहीं है। देखिए नाइन नाइन हंड्रेड नाइन हंड्रेड का मतलब हम जानते हैं कि हंड्रेड परसेंट होता है, नाइन्टी का मतलब टेन परसेंट होता है, नाइन का मतलब वन परसेंट होता है, तो थर्टी परसेंट का मतलब तो हम लोग आसा, आसानी से बता सकते हैं टू सेवेंटी होता है। बाकी बचा टेन, तो टेन को क्या बोलेंगे, करीब करीब वन और, तो टू एटी को क्या बोलेंगे, टू एटी को क्या बोलेंगे, नाइन को बोलते हैं ना वन परसेंट, तो टू एटी को क्या थर्टी वन परसेंट अप्रॉक्स ना बोलेंगे, बोलिए। तो thirty one percent B is the answer. आइए फर्स्ट नंबर पढ़ते हैं। What is the ratio of the total number of students studying commerce in all the institutes together to the total number of students studying management in all the institutes together? Total number चाहिए, रिस्क भी ले सकते हैं, अप्रॉक्स नहीं ले सकते लेकिन रिस्क ले सकते हैं, पर डेटा इतने सुंदर हैं कि रिस्क क्यों लें, इसे सॉल्व करना चाहिए। ये क्वेश्चन क्या है? कॉमर्स के टोटल स्टूडेंट्स और मैनेजमेंट के टोटल स्टूडेंट्स। देखिए एक सौ अस्सी है, ये दो सौ बीस है, ये एक सौ पचपन है, ये एक सौ पचहत्तर है, ये एक सौ नब्बे है और ये एक सौ सत्तर है। मन करता है इसे चार सौ लिखते हैं, मन करता है पच्चीस इसे दे करके इधर दो सौ और पच्चीस दे दें तो तीन सौ तीस लिखते हैं, मन करता है इसे दस दे के तीन सौ साठ लिखते हैं, मन करता है ऐड करके चार सौ तीन, सात सौ तीन, दस सौ, दस सौ नब्बे क्यों नहीं लिखते, और मन करता है एक सौ नौ is to seventy six टिक क्यों न लगाते। नन ऑफ these भी नहीं है, आराम से लिख सकते हैं एक सौ नौ is to, बाकी कैंसल्ड। इस क्वेश्चन में आप रिस्क ले सकते हैं, लेकिन आइए मैं बनाना चाहता हूं management one seventy, one twenty, ninety five, Two hundred ten, hundred five and sixty. जब ऐसे मन किया ना तो नजर आया कि ये टू नाइन्टी है ना और ये टू हंड्रेड टेन है, ये मिल करके फाइव हंड्रेड हो जाएगा कि नहीं? अच्छा लग रहा है। और ये वाला मिलकर टू हंड्रेड हो जाएगा कि नहीं? तो फाइव और टू सेवन हंड्रेड सिक्सटी हो जाएगा कि नहीं? और रेशियो लेंगे तो hundred nine is to seventy six, A answer होगा कि नहीं, ये बताइए। ठीक है, इसके बाद आइए नेक्स्ट, ये फर्स्ट क्वेश्चन था। Second question, the total number of students studying engineering in institute P Q R together is approximately what percent of the total number of students studying science in institute S T U together? आसानी से कर सकते हैं आप, ज्यादा कुछ लिखने की जरूरत नहीं, जस्ट वैल्यू लिखिए। Total number of students studying engineering, engineering में जाना है P Q R, P Q R कैसे करेंगे मालूम? फाइव से पीछे दे दीजिए टू हंड्रेड और वन थर्टी और one forty five, two seventy five, four seventy five होगा कि नहीं? और फिर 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 हमें लेना है S T U science, science में S T U one seventy और one forty, three hundred ten, four hundred twenty five हुआ कि नहीं? ये फोर ट्वेंटी फाइव का फोर सेवेंटी फाइव कितना परसेंट है? अप्रोक्सीमेटली निकालना है, निकाल सकते हैं, लेकिन मेरा कहना है इसे फोर टाइम्स कीजिए, ये सेवनटीन हंड्रेड हो जाएगा। और ये टू थाउजेंड से ट्वेंटी फाइव कम, मतलब हंड्रेड कम, यानी नाइनटीन हंड्रेड हो जाएगा। फाइव हंड्रेड से ट्वेंटी फाइव कम, टू थाउजेंड से हंड्रेड कम। इसे भी हम ऐसे देखते हैं, वन सेवेंटी का मतलब होता है हंड्रेड परसेंट, तो बाकी बचा ट्वेंटी, तो सेवनटीन का मतलब होता है ten percent, one point seven का मतलब होता है वन परसेंट, वन सेवेंटी तो हमें मालूम है, सेवनटीन भी मालूम है, तो वन एटी सेवन तो हो गया, हमें चाहिए वन नाइंटी, यानी करीब करीब ये थ्री पॉइंट फोर का मतलब टू परसेंट होता है, तो हंड्रेड ट्वेल्व परसेंट हुआ कि नहीं? Hundred percent, two percent and ten percent तीनों को ऐड कर दीजिए, तो क्या हम one ninety is equal to hundred and twelve percent approx ना बोलेंगे? C is the answer.
ठीक है, और फिर लास्ट इसका थर्ड नंबर देख लेते हैं, बाकी दोनों देख चुके थे। तो थर्ड देखिए, What is the difference between the average number of students per stream studying in institute Q and the average number of students per stream studying in institute U? Q and U का एवरेज लेना है, Q and U का एवरेज लेना है। मैं कहता हूं जो मैंने D I one में बताया था उस कंसेप्ट का इस्तेमाल है कि difference between the averages is same as the average of the differences. इसको ज्यादा बोलते हैं U से, तो एक सौ पाँच ज्यादा है, प्लस एक सौ पाँच, दूसरा वाला प्लस फिफ्टी, तीसरा वाला माइनस सेवेंटी, चौथा वाला माइनस ट्वेंटी और लास्ट पांचवा वाला प्लस सिक्सटी। यही तो है। नाइन्टी हटाना है तो सिक्सटी और थर्टी हटा दीजिए नाइन्टी, ये कितना बचा वन ट्वेंटी फाइव। इसका जो एवरेज होगा यही उसका एवरेज होगा ना, डी is the answer. इनका एवरेज निकाल के इनका एवरेज निकाल के लेस करने से ज्यादा अच्छा है कि इनके डिफरेंसेस का एवरेज ले लीजिए, ज्यादा है तो प्लस, कम है तो माइनस, और that is the answer. बोलिए, इसमें ज्यादा मैं यहां बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि मेरा जो Data Interpretation वन है उसमें इसको ठीक से एक्सप्लेन किया गया है और पिछले दिनों भी मैंने सॉल्व किया था, उसमें भी इसका इस्तेमाल हुआ था। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस पूरे सेशन को आपने एंजॉय किया होगा। मैं ढेर सारे पोस्ट और mock test और देने वाला हूं, तैयार हो जाइए। All the best.